हेलो गाइस, आप लोग का न्यू वीडियो लेके आ गया। देख सकते हैं चौदह HP का डीजल इंजन है। ये इंजन पानी है, फोर बाई फोर पानी पंप है इसका। इसका जो इंजन गर्म हो गया और धुआँ दे के बंद हो गया, तो इसमें हमें लगता है cr bearing इसका गल गया है। पहले इसका बीमारी ढूंढेंगे, तो पहले इसको मोबिल गल को खोज खोल लिए हैं। अब इस मोबिल गज को खसा कर हम चेक करेंगे पहले इसमें मोबिल है कि नहीं है। देख सकते हैं आप लोग, एक ही खाँच मोबिल है, जो दो खाँच मोबिल रहना चाहिए। तो हमें लगता है इसका cr bearing गल गया है, इतना मोबिल रहना चाहिए दो खाँच। देखिए यही समस्या होता है जब इंजन मोबिल खाता होता रहता है तो मोबिल नहीं चेक करता है, तो इसी चलते cr bearing इसका गल जाता है। तो चलते हैं हम लोग cr bearing खोलेंगे और कैसे चौदह HP का cr bearing चेंज करते हैं, तो आप लोग वीडियो को बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइटम को ऑन कर ले दमकल या जनरेटर रिलेटेड वीडियो देखने के लिए। तो चलते हैं, देख सकते हैं ये बीसी कंपनी का है। तो चलते हैं हम लोग खोलते हैं। ये चौदह HP में पानी में चला रहा है। तो चलते हैं, पहले साइड पल्ला को छः नट को खोल लिए हमने। अब खोल के मैं आप लोगों को दिखलाता हूँ। चलिए तेरह नंबर इंच की मदद से ये भी दो नट है, वो भी खोल लेते हैं हम लोग। आप लोग पहले इसका बीमारी पहले था कर ले किस कारण से होता है, तो जब धुआं दे के बंद होने का यही एक कारण है और चैम्बर हीट उठाता है तो इसी चलते पहले हम इसका cr bearing चेक करेंगे और किसी इंजन में कोई बीमारी नहीं है। तो आप लोग पहले बीमारी को अच्छे से पहचाने, उसके बाद जो खोले न यथाभावी इंजन को खुल जाता है। तो हम लोग देखिए इसका cr bearing पूरा इसका गल गया है, तो हम लोग इसको सीधा लॉक करेंगे। लॉक सीधा कर कर इसे हम लोग खोलेंगे।
एक रिंच ले लेना है हमें, ऐसे करके रख देना है और हथौड़ी की मदद से ऐसे करके ठोकिएगा, लॉक हमारा बहुत आसानी से सीधा हो जाएगा। सीधा करने के बाद हम लोग अठारह नंबर रिंच लेकर, रिंग रिंच लेकर खोलेंगे। चलते हैं, इसे खोलते हैं हम लोग। ढीला हो गया हमारा रिंग नट। अब इसके बाद हम लोग खोल लेते हैं। देखिए बहुत आदमी का प्रश्न रहता है कि cr bearing क्यों गल जाता है। देखिए गलने का कारण है जब इंजन मोबिल खा रहा है तो आप लोग इंजन पर जब ध्यान दें, क्योंकि अगर मोबिल खा रहा है तो इंजन आप लोग जब चालू करें तो रोज़ मोबिल को नापे और घट जाए तो रख देना चाहिए। चाहे आप लोग रिंग चेंज करवा लीजिए, उसके बाद आप लोग का मोबिल नहीं खाएगा तो हमारा cr bearing भी नहीं गलेगा। इतना है इसमें बीमारी। अगर जब मोबिल खाता रहता है इंजन तो क्या करता है इंजन जो हमारा मोबिल उठा लेता है तो मोबिल घट जाता है। तो इसी चलते आप लोग मोबिल को नापिएगा। तो चलते हैं हम लोग यहाँ से इस तेल पाइप को पहले खोल लेते हैं। इंच के तेरह नंबर इंच लगेगा, उसमें हम लोग तेल पाइप को खोल लेते हैं।
चलिए तेल पाइप को हम लोग फ़िलहाल इसमें बाँध देते हैं टंकी में। अब ये पंप वाला हम लोग खोल लेते हैं, क्योंकि दोनों साइड का पल्ला हमें खोलना पड़ेगा, तो हम लोग दोनों पल्ला खोल लेते हैं। पहले प्रेशर पाइप खोल लेते हैं सत्रह नंबर इंच की मदद से। आपके पास सत्रह नंबर इंच हो तो सत्रह नंबर इंच की मदद से या सिलाई इंच से भी खोल सकते हैं। चलिए इसे खोल लेते हैं। यहाँ से इसे भी खोल लेते हैं। अब चलते हैं तेरह नंबर, तेरह नंबर छोटा नोट है जो तेरह नंबर वो खोल लेंगे हम लोग। चलिए छः नोट में से खोल लेते हैं। आप लोग वीडियो बने रहें। चलिए सबका वाशर निकाल लेते हैं, उसके बाद हम पंप प्लेट हम लोग झाड़ेंगे। चलिए यहाँ से निकाल लेना है हमें पंप प्लेट को। यहाँ पे खड़े करके रखना है क्योंकि हमें खसा के नहीं रखना है, देख सकते हैं। अब चलते हैं इसका भी लॉक वैसा ही सीधा किया जाता है जैसे उस साइड हम लोग सीधा किए हुए हैं, ऐसा ही कर कर इसे भी सीधा कर लेना है हमें। चलिए अब इंच के अठारह नौ इंच की मदद से इसे भी खोल लेते हैं हम लोग। दोनों साइड इसमें अठारह में चौदह HP हो या पंद्रह HP हो या बारह HP हो या दस HP हो या आठ HP हो या ती पाँच HP हो, तो ऐसा ही सब में अठारह ही नंबर इंच हमारा पकड़ेगा कनेक्टिंग बोल्ट में, क्योंकि खाली कॉमेट इंजन में मात्र सत्रह नंबर इंच पकड़ता है, बाकी सब में अठारह ही नंबर इंच पकड़ेगा जो इंजन होता है पाँच HP के बाद। तो अब चलते हैं इसे लॉक को निकाल लेते हैं हम लोग। देखिए शेयर बेरिंग भी हमारा गिर गया।
देख सकते हैं जो हमारा cr bearing है वो पूरी तरह फंसा हुआ है। देखिए सीज करने के कारण देखिए पूरी तरह बैठ गया है, क्रैंक को पकड़ लेता है। देखिए पूरी तरह पकड़ा हुआ है, आप लोग भी देख सकते होंगे। अब इसे हमें छुड़ाना है, पहले इसे निकाल लेते हैं, उसके बाद cr bearing भी निकाल लेंगे छुड़ाने के बाद। देखिए यहाँ पे है cr bearing. अब चलते हैं हम लोग उसको भी निकालेंगे, ऊपर वाले को भी, जो ऊपर वाला ही हमारा फंसा हुआ है गर्म होकर। तो इसे देखिए यहाँ पे फंस गया है, देख सकते हैं। अब चलते हैं इसे भी निकालते हैं हम लोग। थोड़ा सा ही जगह रहता है, ज़्यादा हाथ अंदर नहीं घुसता है, तो हम लोग नचा कर निकाल लेंगे। ये ऑयल में खसेगा तो ऑयल में ही खसा लेते हैं। देखिए इसका cr bearing का क्या दशा कर दिया, पूरा नाच गया है कनेक्टिंग में। देखिए पूरा ख़त्म हो गया। देखिए आप लोग नंबर भी नहीं दिख रहा है। चलिए तो फिलहाल हम तो नंबर ताक ही कर कुछ नंबर भी निकालते हैं, देखते हैं कितना नंबर है। तो हम लोग नंबर को अच्छे से घस कर ताकेंगे। देखिए यहाँ से मोबिल हमें पूरा निकाल लेना है, उसके बाद अच्छे से साफ़ कर लेना है चैम्बर को पूरा क्लीन। देख सकते हैं चैम्बर फिल्टर को भी साफ़ कर लेते हैं हम लोग। देखिए हमारा चैम्बर पूरा क्लीन हो गया, ऐसा ही क्लीन होना चाहिए। देखिए cr bearing हमारे पास आ गया। देखिए टी वी वन जीरो तीस नंबर cr bearing है, इसमें लगेगा। चलते हैं cr bearing को निकालते हैं। अगर आप लोग ये cr bearing लेना चाहते हैं तो मैं इसका लमसम प्राइस बोला जाऊँ तो एक सौ अस्सी से लेकर डेढ़ सौ रुपया तक ले आ जाएगा, ऑल इंडिया जहाँ भी ले सकते हैं। देखिए कितना अच्छा cr bearing का फिनिशिंग है। देखिए मैं आप लोग का नंबर भी दिखला देता हूँ, देख सकते हैं जीरो तीस है। देखिए पूरा हमारा अच्छे से है। आप चलते हैं इसे हम लोग डालेंगे। देखिए इस मक्खी में फंसाना है हमें, तो चलिए यहाँ से एक छोटा रिंच की मदद से हम लोग बैठा देते हैं उसमें पल्ला में। अब चलते हैं उस पल्ला में हम लोग बैठाएंगे।
उसमें भी जो खाँच रहता है उसी साइड हमें खाँच देना है, तो हम लोग खाँच उसी साइड देंगे। देखिए ऐसे कर कर रख देना है हमें, और हाथ से चेक कर लेना है कि हमारा जो खाँच में पैसा हुआ है कि नहीं पैसा हुआ है। तो चलिए हमें इसे चेक करते हैं दोबारा। चलिए हो गया हमारा दोबारा। आप चलते हैं इसमें। देखिए इसमें नंबर जो लिखा रहता है तो हमें उसी साइड नंबर देना है। देखिए अब इसमें हम लोग चलते हैं, कसते हैं पल्ला को, नीचे वाले को। तो हम लोग यही साइड नंबर देंगे, दोनों नंबर मिला कर देंगे। अगर उल्टा पुल्टा हो जाएगा तो इंजन हमारा जाम हो जाएगा, तो इसी चलते नंबर मिला कर दे। चलिए वाशर और कनेक्टिंग नट हम लोग कसते हैं। लॉक देना ही है हमें, क्योंकि लॉक हमने खोला था तो लॉक हम डालेंगे ही। ताले डाल इंच की मदद से हम लोग कसते हैं इसे। चलिए हमारा हो गया, उस साइड भी कसेंगे। देखिए हमारा अच्छे से पल्ला बैठ गया। अब चल के उस साइड भी नट को कस देते हैं। देखिए यहाँ पे अब इस साइड भी हम लोग कस देते हैं। इसमें cr bearing change करने में कोई ज़रूरत नहीं है हमें टाइमिंग साइमिंग चेक करने का, तो आप लोग खुद से भी cr bearing change कर सकते हैं। हमें कोई फ़िलहाल एक्स्ट्रा खर्चा करने की ज़रूरत नहीं है मिस्त्री भाई को देने के लिए। आप लोग मेरे वीडियो के मार्फत से खुद से भी cr bearing change कर सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है cr bearing change करने में। चलते हैं इसे भी हम अच्छे से टाइट करेंगे, क्योंकि ये चौदह HP है तो ज़्यादा इंजन इसका जो दमदार है, तो हम लोग कनेक्टिंग को अच्छे से टाइट करना है, क्योंकि कनेक्टिंग हमारा जो लूज नहीं रहना चाहिए। तो चलिए कनेक्टिंग को अच्छे से हम लोग टाइट कर देते हैं। चलिए हमारा कनेक्टिंग टाइट हो गया, अब लॉक कर देते हैं कनेक्टिंग को। और उस साइड भी हम लोग कनेक्टिंग को लॉक करेंगे और थोड़ा बहुत टाइट जो करना है वो भी करेंगे। देखिए इस साइड हम लोग कल फिल्टर लगा देते हैं। देखिए बहुत आसानी से इसका फिल्टर लग जाता है, देख सकते हैं। अब इसको कवर को हम लोग भी कस देंगे।
देखिए हमारा कवर को छः नोट को कसेंगे, हो गया हमारा कंप्लीट। सब पे वाशर रख देते हैं। उसके बाद आप लोग को उस साइड का हम लोग कनेक्टिंग बोल्ट कसना बाकी है अभी। चलिए छः नोट को हम लोग कस देते हैं तेरह नंबर इंच की मदद से। देखिए आप लोग पाँच एच पी हो, सात एच पी हो, आठ एच पी हो या कॉमेट हो या दस एच पी हो, जनरेटर हो या दमकल हो, पंपी सेट में चलने वाले हो, तो आप लोग ऐसा ही सी आर बेरिंग सबका चेंज होता है। कोई ज़रूरत नहीं है कि किसी इंजन का बड़ा होता है तो नहीं है, खाली पाँच एच पी और साढ़े सात एच पी का जो सी आर बेरिंग होता है वो ए भी ऑन होता है। तो आप लोग जब ध्यान दें तो जैसे पंचानवे हो गया, आठ एच पी हो गया, तो उसका T V one C R bearing लगेगा। तो यही दो फ़र्क है और कोई फ़र्क नहीं है कि जो ए भी ऑन लगेगा पाँच एच पी में और टी वी वन लगेगा सात एच पी हो या दस एच पी हो या चौदह एच पी, बारह एच पी सब में लगेगा। चलते हैं फ़िलहाल अब इसको हम लोग इसका जो मोबिल रखने वाला है वो भी कस देते हैं इस साइड से, क्योंकि यहाँ पे रौदा बहुत लग रहा है तो हम लोग फास्ट फास्ट काम करेंगे। देखिए हमारा ये भी कस दिए हमने। अब चलते हैं हम लोग उस साइड भी, इसको भी थोड़ा टाइट कर देते हैं अच्छे से। चलिए रिंच की मदद से इसे भी टाइट कर देंगे। हो गया हमारा कंप्लीट। अब उस साइड चलते हैं हम लोग। अब इस साइड है कनेक्टिंग का बोल्ट टाइट कर देते हैं। चलिए हमारा टाइट हो गया। अब चलते हैं इसे लॉक करते हैं हम लोग। अब चलते हैं इसका पंप पल्ला कसेंगे। देखिए आप लोग जब पंप पल्ला कसे तो एक चीज़ का ध्यान दे, देख सकते हैं वो लीवर होता है, वो लीवर गिरता है तो आप लोग पंप खोल कर भी डाल सकते हैं। तो हमारा नहीं है तो गिरा हुआ, तो हम तो जैसे हम काम कर रहे हैं तो हमें उतना एक्सपीरियंस है कि हमारा लीवर जो नहीं गिरेगा तो हम लोग लगा दिए वैसा ही। आप लोग भी अगर लग जाए आप लोग से भी तो लगा सकते हैं ना। पंप खोल कर डाल देना है हमें ऊपर से, जो पंप का जो ठोकर चलता है वही तेल ठोकर लीवर उसे बोला जाता है। तो आप लोग पंप खोल कर डाल दीजिएगा, ध्यान से ये चीज़ का ध्यान देना है। तो चलिए हम सब नोट को टाइट कर चुके हैं।
अब हम लोग नचा कर चेक करेंगे क्योंकि अब हम लोग इसका हो गया कंप्लीट। अब तेल पाइप कसेंगे और इसमें मोबिल भी डालेंगे नया हम लोग। जैसे देखिए अब हमारा जो ईयर छुड़ा, ईयर हमें नहीं छुड़ाना पड़ता। देखिए जैसे तेल पाइप में रहेगा ना वैसे कसिएगा आप लोग तो ईयर नहीं छुड़ाना पड़ेगा। देखिए हम लोग ईयर नहीं छुड़ाएंगे। अब हो गया हमारा कंप्लीट, कसाएगा। देखिए मैं डायरेक्ट प्रेशर पाइप कस देता हूँ और सफा है वहाँ पे। तो देखिए अब इसके बाद चलिए सत्रह बाईस सत्रह नंबर इंच की मदद से इसे भी कस देते हैं। फिलहाल सत्रह नंबर इंच, इंच उस साइड है तो हम लोग सिलाई रिंच से भी कस देते हैं कि यहाँ पे घाम ज़्यादा है तो रोदा बहुत लग रहा है। चलिए इसे भी टाइट कर चुके हैं। देखिए पूरा इंजन हमारा कंप्लीट हो गया। अब इसमें हम लोग मोबिल रखेंगे। ये चौदह H P four by four है, बहुत अच्छा पानी देता है। मैं आप लोग को लोड में भी चलाकर स्टार्ट करके आप लोग को दिखाऊंगा कितना ये इंजन पानी देता है। देखिए फ़िलहाल यहाँ से खोल लेना है हमें। मोबिल हमें नीचे से भी डालना है, नीचे से भी डाल सकते हो और ऊपर से रखने का जैसे नीचे हम सब कवर कस दिए तो हम लोग ऊपर से ही डालेंगे, यहीं से डालता है मोबिल सब इंजन में। देखिए ये HP कंपनी का जो लाल घोड़ा कंपनी का मोबिल है HP का। तो हम लोग देखिए पाँच लीटर इस ये चौदह HP है तो इसमें चार लीटर मोबिल मोटा मोटी लगता है, क्योंकि साढ़े तीन लीटर पाँच हो गया, सात हो गया, आठ HP हो गया, साढ़े सात HP होगा उसमें लगेगा। तो इसमें लेकिन चार लीटर लगेगा। तो इसका चैम्बर थोड़ा बड़ा है। देखिए मोबिल हमारा एक ही खांच में अभी हुआ है, तो फिलहाल दो खांच डालेंगे। देखिए यहाँ से फिर दोबारा डालेंगे हम तो उस पर साढ़े तीन लीटर लगता है, लेकिन इसमें चार लीटर लगेगा। तो चलते हैं, इसे पाँच लीटर मोबिल मंगाए हैं। देखिए मोबिल हमारा पूरा हो गया, दो खांच देख सकते हैं। देखिए यहाँ पे मोबिल है। चलते हैं इसे आप कस देते हैं हम लोग। उसके बाद हम लोग कवर को कस देते हैं। एक वाशर नीचे खस गया तो हम लोग वाशर नीचे नीचे सान कर डाल देते हैं। चलिए हो गया, वाशर हमारा मिल गया। अब चलते हैं इसे कस देते हैं। चलिए इसे भी टाइट कर देते हैं। देखते हैं इंजन हमारा कंप्लीट हो गया। अब इंजन हम लोग चालू करने के प्रक्रिया में है। देखिए cr bearing जब लगाइएगा जब थोड़ा थोड़ा इंजन थोड़ा टाइट रहता है, क्योंकि जो cr bearing का पकड़ लेता है तो उसी चलते। देखिए इंजन हमारा चालू हो गया, पूरा कंप्लीट हो गया इंजन हमारा। देख सकते थे कोई धुआं धक्कड़ कुछ नहीं है।
चलते हैं इंजन को हम लोग लोड में भी चेक करेंगे। देख सकते हैं इंजन हमारा चौदह HP का बहुत अच्छे से चल रहा है। चौदह HP का ऐसा ही cr bearing चेंज कीजिएगा, पाँच HP हो, दस HP हो या आठ HP हो, साढ़े सात HP हो, तो आप लोग cr bearing ऐसा ही चेंज करते चलते हैं। इंजन को हम लोग बंद करते हैं। उसके बाद हम लोग पानी का लोड में चेक करेंगे इंजन को। जो हमारा चैम्बर उम्बर तो नहीं हीट हो रहा है, अगर चैम्बर दोबारा हीट होगा तो इंजन हमारा cr bearing गल जाएगा। तो चलते हैं, इसे भी हम लोग पानी में भी चेक कर लेते हैं इंजन को। चलते हैं यहाँ से झोरा वोरा साइड कर देते हैं। उसके बाद हम लोग पानी भरवा कर चालू करके दिखाते हैं आप लोग को। देखिए ड्राम से पानी मुंह में रख रहा है। ड्राम में रखने के बाद हमारा इंजन जो भर गया, देख सकते हैं आप लोग। अब इंजन को हम लोग पानी में चालू करेंगे। देखिए इंजन हमारा एक ही किक में स्टार्ट हो गया। देखिए पानी कितना अच्छा दे रहा है ये। देखिए चार HP में बहुत पानी का लोड है।
फोर बाई फोर है, चार इंची में सेक्शन में चल रहा है। तो चलते हैं, ऐसा ही cr bearing चेंज किया जाता है। अगर आप लोग चौदह HP का cr bearing चेंज करना चाहते हैं तो मेरे वीडियो देखकर कर सकते हैं। चलते हैं, नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, Kisaan Workshop चैनल को। चलते हैं, धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। चलते हैं, नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे।